जै श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है, आपका हमारे चैनल रत्योहार कहानिया में जब भगवान उठेंगे, नेतर खोलेंगे, तो प्रथम दर्शन, भगवान विष्णु, श्रीमत भागवत का था, इस्तंद पुराण, पदम पुराण, अगनी पुराण, जितनी भी पुराण उठाना चाहें, सारी पुराणों को उठा कर देखना, कि प्रथम बर्णन आप सबसे पहले किसका दर्शन कर देखना, किसका दर्शन, किशकंद पुराण कहती है, विष्णु पुराण कहती है, कि भगवान नाराण, जब नेतर खोलते हैं, तो खुद की अर्धागनी लच्छनी देदी महाराद, ब्रह्मा, आधिक आधिक देवता सब खड़ और भगव बगवान शंकर अपने ही मुख से बगवान श्री हरी का गुणगान नहीं करते होंगे जब कार्ति के महिने में आवला नूमी का भृत आता है तो जो उपास नहीं भी रखते हों जो फूजन नहीं भी करते हों उनसे मेरा निवेदन है कि इसकंद पुराण में कार्तिके के पावंचरित्र में इसकंद पुराण में इस्पष्ट किया गया और कल्यान का कार्तिक खंड पढ़ियेगा कभी योग लगे तो गिता प्रेज गौरत पुर का कार्तिक खंड पढ़िये अब पढ़ेंगे तो उसमें मिलेगा आपको कि आवला नौमी के दिन आवले के पेड़ के नीचे घी का दिया लगा कर मध्यान से पहले दोपहर के बारा बजे से पहले आवले के पेड़ के नीचे आवला नौमी के दिन कार्तिक के महिने में इसकंड पुरान करती है जो घी का दिया लगा कर पूजन करकर अपना पल्लू बसार कर आवले के ब्रच की डाली में से उस पे लगी हुई थोड़ी सी चाल को अपने अंगूठे और चीटी उंगली से अपने पल्लू में गिरा कर ले जाकर लाल कपड़े में हल्दी के साथ अपने किजोरी में अलमारी में रख लेता है उसके घर में कभी बरकत की कमी नहीं होती, उसके घर में कभी संपधा की कमी नहीं होती, उसके घर में धन, वेभाव, सक्ता बढ़ती है, बढ़ती है, आउला नुमी की कथा में एक परसंग आता है, आउला नुमी का पूजन आपको करना आता है, बरत करने वाली माता है, बरत करती है आउले के पेड़के नीचे जाकर पूजन करना बोजन करना आउले का ब्रच की छाया में बेठना उस दिन किसी को अप्षब्त ना कहना आउले की पूजन करकर अपनी जोली को पसार कर चिटी उंगली और अंगूठे से आउले की छाल को थोड़ा सा पल्लू में गिरा लेना उस छाल को ले जाकर अपनी बरकत में, अपनी अलमारी में, अपनी तिजोरी में रख देना, ये आउला मुमी की पूजन का विधान है, समुपदा के, एक बहुत अच्छा समय, रात्री के नो बच के पंदरा मिनिट का एक समय होता है, जिस व्यक्ति का रोख, बिमारी, समाप्त नहीं हो रही हो, ह शंकर भगवाल के शिवलिंग का, जो तुमारे घर में शंकर जी विराजमान हो, उसका, या शंकर जी के मंदर में जाकर शंकर जी का, थोड़ा सा जल, उसमें थोड़ा सा आउला पड़ा हुआ, मतलब आउले के पानी से, शंकर का अविशेक पूजन कर लीजे, उसका नाम कर लो जो रोक से ग्रसीत हो एक दिन दो दिन तीन दिन करोगे वो हस्पिटिल से छुट्टी करते जाएगा उसका रोक समखत हो आउले के ब्रक्च के नीचे